नमस्कार दोस्तों, बात करेंगे इस वीडियो में हम Brightcom Group के बारे में और आप देख रहे हैं Dream One Share Academy। तो दोस्तों, bcg में यदि आपने इन्वेस्टमेंट किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं, क्योंकि bcg की लेटेस्ट अपडेट हमारे चैनल पे आपको मिलती रहेगी। और ऐसे में मैंने भी bcg में 3000 क्वांटिटी का इन्वेस्टमेंट है और मेरा बाइंग प्राइस है दोस्तों बहुत ऊपर का है, 27 का है और इस ऐसे सोलह पॉइंट साठ रुपीज़ और 27 के बीच दोस्तों अभी बहुत दूरी बाकी है। तो ऐसे में मैं भी बड़े लॉस में ही हूँ और आपके जैसा ही रिटेल इन्वेस्टर हूँ, ना कोई से भी रजिस्टर बड़ा एनालिसिस। तो बात करेंगे इस वीडियो में कि आगे कितने दिनों तक ये अपर सर्किट लग सकती है और कब प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है और कब हमें स्टॉक से एग्जिट करना चाहिए, प्रॉफिट बुक करना चाहिए, उसके बारे में मेरा पर्सनल ओपिनियन मैं आपके साथ इस वीडियो के माध्यम से शेयर करना चाहता हूं। दोस्तों यहां आप देख सकते हैं कि स्टॉक को ASM long term stage 3 में डाल दिया गया है। कल तक था दोस्तों स्टेज 2 और यहाँ आप क्लियरली देख सकते हो ये बीएसई का ऑफिशियली वेबसाइट है। तो यहाँ ASM long term stage 3 में स्टॉक को डाल दिया है और ये बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ है स्टॉक के लिए, क्योंकि ASM स्टेज 1 से लेके स्टेज 2 में आया और स्टेज 3 में, और यहाँ से यदि एक दो दिन तक यदि अपर सर्किट रह दी, रहेगी तो स्टेज 4 में स्टॉक को डाल दिया जाएगा लॉन्ग टर्म के लिए और वो होगी बड़ी, सबसे बड़ी पॉजिटिव बात, क्योंकि इंट्राडे हो जाएगा उसके बाद बंद और रियल बायर ही स्टॉक में मौजूद रहेंगे। तो और ऐसे में इस स्टॉक को ऊपर जाने में सारी जो हर्डल था वो एक के बाद एक दूर होते जा रहे हैं और ये बड़ी स्ट्रॉन्ग अपर सर्किट के साथ आज क्लोज हुआ था, वो भी बड़ी अच्छी खबर है। इसलिए मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि आगे 2-3 दिन तक अभी अपर सर्किट ही लगेगी, क्योंकि सैटरडे ज़्यादातर इस कंपनी का कुछ ना कुछ आउटकम अपडेट आती है। तो उस फिराक में दोस्तों अब कल होगी एक्सपायरी और फ्राइडे के 2 दिन यहाँ अपर सर्किट डेफिनेटली लगने वाली है, ये मेरा खुद का ओपिनियन है। और सैटरडे और संडे क्या कुछ इस कंपनी की अपडेट आती है, तो अपडेट में दोस्तों क्वार्टर फोर रिजल्ट की डेट का अनाउंसमेंट हो सकता है और यदि होगा तो मंडे से इस स्टॉक में फिर से अपर सर्किट का सिलसिला यहाँ जारी रह सकता है। तो अभी तो स्टॉक में कोई दोस्तों यहाँ नेगेटिविटी नहीं है, एक के बाद एक अपर सर्किट लगाता जा रहा है और स्ट्रॉन्ग अपर सर्किट। तो ऐसे में क्या करना चाहिए, तो जिसने भी दोस्तों बड़े लेवल पे बाय किया है तो एक न एक दिन ये स्टॉक अपना पूरा लॉस रिकवर जरूर करेगा, क्योंकि क्वार्टर फोर के रिजल्ट के बाद यदि रिजल्ट अच्छा आया तो ये स्टॉक रॉकेट बनने वाला है और पीछे मुड़कर नहीं देखेगा। ये स्टॉक की पुरानी हिस्ट्री बताती है। तो ऐसे में अपना लॉस को रिकवर होते हुए बहुत अच्छा लग रहा है। और जितने भी नौ रुपीस पे बाय किया है, 52 वीक लो पे जिसने भी बाय किया है उसका तो यहाँ 50 परसेंटेज से ज़्यादा का रिटर्न मिल चुका है। तो वो लोग कृपया गलती ना करें कि अपने स्टॉक की प्रॉफिट बुकिंग करते रहिए, क्योंकि जो प्रॉफिट में है उसका प्रॉफिट बुकिंग ज़रूरी है, लेकिन लॉस बुकिंग स्टॉक में डेफिनेटली नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये स्टॉक एक ना एक दिन अपना लॉस रिकवर ज़रूर करेगा। तो स्टेज थ्री में डाल दिया गया है स्टॉक को, ये अच्छी खबर है। और उसके बाद स्टॉक में कितने दिनों तक अपर सर्किट लगेगी ये तो आने वाला मार्केट का सेंटिमेंट ज़्यादातर डिपेंड करेगा। तो देखते हैं आगे क्या होता है। कंपनी की तरफ से जैसे ही कुछ नई अपडेट आएगी इस चैनल के माध्यम से आप तक जरूर मिल जाएगी। जय हिंद।